मुद्दा है कि शीरोज़ क्या है? तो मैं बताना चाहूँगी कि जिस तरह से हम लोग लड़कों को इंग्लिश में ही से संबोधित करते हैं और ही से हीरो बनता है और लड़कियों को कंपैरेटिवली हीरोइन कहा जाता है। तो अगर लड़कियों को शी से शीरोज़ कहा जाए तो उनकी खुद की एक अलग पहचान होगी।
क्या बहुत बढ़िया सोच आपने एक संदेश दिया है, मैसेज दिया है कि हीरो का हीरोइन नहीं बल्कि हीरो का हीरो बने।
जी। अ, जी। मैं आ, मैं अपने आप में शीरो हूँ। मैं किसी हीरो की हीरोइन नहीं, मैं अपने आप में एक शीरो हूँ।
हाँ बिल्कुल। इससे लगता है कि गर्व बढ़ेगा और सम्मान बढ़ेगा लड़कियों का।
जी। आप खुद देखिए ना, अगर आप अपनी बेटियों को अगर आप शीरोज़ से संबोधित करें तो उनका मनोबल कितना बढ़ जाएगा कि मुझे भी इन्होंने ताकतवर कहा, मुझे भी मजबूत कहा।
बिल्कुल सही, बिल्कुल।
दुनिया भर में अलॉट किया गया कि इन समस्याओं पर इतना खर्चा और बढ़ा देना चाहिए सरकारों को।
इतना कुछ एफर्ट्स आपने किया, तो क्या लग रहा है कि समाज में सोच का परिवर्तन होगा और आप आशान्वित हैं कि ऐसा कुछ परिवर्तन दिखता है अब या दिखेगा भविष्य में?
जी। अ, जी बिल्कुल, मेरा यही मानना है, मैं हमेशा से इस बात में विश्वास रखती हूँ कि बूंद-बूंद से घड़ा भरता है। ये जो मेरे छोटे-छोटे एफर्ट्स हैं, चाहे मेरे जैसे और भी लोग जो इन सब क्षेत्रों में काम कर रहे हैं, हमारे इन्हीं छोटे एफर्ट्स के कारण एक दिन एक बड़ा बदलाव हमें देखने को मिलेगा। और जहाँ तक पर्सनली मेरी बात है, तो जब मैंने शुरू किया था तो मेरे मन में कहीं ना कहीं एक डर था, एक संकोच था कि लोग मेरी बात सुनेंगे या नहीं, लोग मेरी बात को समझेंगे या नहीं। तो जैसे-जैसे मैं लोगों से मिलती गई, मैं अपनी बातें रखती गई, तो मुझे एक बात रियलाइज़ हुई कि कुछ लोग हमेशा ऐसे होंगे जो नेगेटिव बोलेंगे और कुछ लोग हमेशा ऐसे होंगे जो पॉजिटिव, मेरा पॉजिटिव साइड से सपोर्ट करेंगे।
बिल्कुल सही।
तो तभी से मुझे लगा कि नहीं, मेरा काम है बोलना, मेरा काम है जागरूकता लाना, क्योंकि मैंने, अगर मैंने ये ठान लिया है कि लैंगिक समानता आकर रहेगी तो उसमें छोटे-छोटे एफर्ट्स रोज़, जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उनको यही कहना चाहूँगी कि अपनी तरफ से एक छोटा कदम, एक छोटा एफर्ट जो हम लोग सब ले सकते हैं। मैं ये नहीं कह रही कि आप भी कोई बड़ी सी संस्था खोल लीजिए, बहुत सारे फंड्स, बहुत सारे पैसे इन्वेस्ट कर दीजिए, कोई छोटा कदम, जैसे आप अपने घर की बात ले लीजिए, अगर आपके घर में औरतें समस्याओं में जूझ रही हैं, अगर आपकी माता बहन, उनको पीरियड्स के टाइम पर शर्मसार किया जा रहा है, उनके साथ उनको किचन में नहीं घुसने दिया जा रहा है, उनको पौधों को नहीं छूने दिया जा रहा है, तो ये छोटा-छोटा विरोध अगर आप शुरू करेंगे तो कहीं ना कहीं ये एक बदलाव लाएगा।
लेकिन ऐसा नहीं लगता है कि ये सारी चीज़ें जब संयुक्त परिवार और पुरातन संस्कृति चलती रही होगी, तो उस समय में घर में बहुत पारिवारिक सदस्य होते होंगे, तो उनको आ, थोड़ा आराम देने बनाई गई होंगी ताकि उनको थोड़ा विश्राम इसी बहाने मिल जाए, बाकी सदस्य काम करें।
जी। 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 जी।
लेकिन अब तो छोटा-छोटा परिवार आ गया है जिसमें कपल फैमिली हम कहें कि वाइफ हस्बैंड होते हैं और एक दो बच्चे होते हैं, हम दो हमारे दो का कंसेप्ट चल चुका है।
परिवार है। जी, जी, जी। बच्चे होते हैं। जी।
तो ऐसी स्थिति में यदि महिलाएं आ, उस कपल में से एक पार्टनर अगर दो दिन के लिए हड़ताल पर चली जाती है, विश्राम पर चली जाती है, ऐसा हम कहें, तो पूरा का पूरा डेली रूटीन गड़बड़ा जाता है।
जी। गड़बड़ा जाता है, जी।
तो ऐसे में आपका ये मुद्दा उठाना और ये सुधारात्मक प्रवृत्ति निश्चित रूप से जायज़ लगता है।
जी।
और आप क्या संदेश देना चाहेंगे समाज को ऐसा कुछ?
जी। मैं आपने बिल्कुल सही कहा कि हो सकता है उस समय पर बहुत बड़े-बड़े परिवार होते थे, बहुत जॉइंट फैमिलीज़ होती थी, तो महिलाओं को आराम देने के लिए ऐसा किया गया हो। लेकिन अगर बात सिर्फ़ आराम की रहती तब तक ठीक था। अगर उनको ऐसा कहा जा रहा है कि तुम पौधों को नहीं छू सकते, तुम अचार को नहीं छू सकते, वो सड़ जाएगा, अंधविश्वास घुसा दिया गया।
इसमें अंधविश्वास घुसा दिया गया, सुपरस्टिशंस घुसा दिया गया, ऐसा हम कहते हैं।
ये तो ये तो कहा ही जाता है कि जो मेंस्ट्रुअल फ़ेज़ 5 दिन का होता है, उसे महिलाओं को आराम की आवश्यकता होती है। तो कहीं न कहीं ये भी कहा गया अब जैसे बात होती है मंदिरों में प्रवेश ना करने की, तो इस जी, ये तो गलत है।
ये तो गलत है, ये तो गलत है, हम
तो ये गलत इसीलिए लोग कहते हैं कि महिलाएँ इस समय पर अशुद्ध होती हैं, लेकिन मेरा मानना है कि जब मासिक धर्म है, तो ये अधर्म कैसे हुआ? जब मासिक धर्म है तो जी।
अधर्म कैसे हुआ? बहुत सुंदर सवाल आपने उठाई है। आ, हम एक चीज और जानना चाहेंगे, सभी लोग अपने आप को हीरो का मॉडल बनना चाहते हैं और आपकी एक पुस्तक आई थी सीरोज करके कुछ, मुझे पूरा नाम याद नहीं आ रहा है, कुछ उसके विषय में आप बताइए।
जी, जी। जी। जी, जी, जी। जी। जी, तो यही मेरी पुस्तक है, इसका नाम है शीरोज़ ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स। तो इस बुक का जो टाइटल है वो अपने आप में ही एक बहुत बड़ा मुद्दा है कि शीरोज़ क्या है? तो मैं बताना चाहूँगी कि जिस तरह से हम लोग लड़कों को इंग्लिश में ही से संबोधित करते हैं और ही से हीरो बनता है और लड़कियों को कंपैरेटिवली हीरोइन कहा जाता है। तो अगर लड़कियों को शी से शीरोज़ कहा जाए तो उनकी खुद की एक अलग पहचान होगी।
क्या बहुत बढ़िया सोच आपने एक संदेश दिया है, मैसेज दिया है कि हीरो का हीरोइन नहीं बल्कि हीरो का हीरो बने।
जी। अ, जी। मैं अ, मैं अपने आप में शीरो हूँ, मैं किसी हीरो की हीरोइन नहीं, मैं अपने आप में एक शीरो हूँ।
हाँ बिल्कुल, इससे लगता है कि गर्व बढ़ेगा और सम्मान बढ़ेगा लड़कियों का।
जी। आप खुद देखिए ना, अगर आप अपनी बेटियों को अगर आप शीरोज़ से संबोधित करें तो उनका मनोबल कितना बढ़ जाएगा कि मुझे भी इन्होंने ताकतवर कहा, मुझे भी मजबूत कहा।
बिल्कुल सही, बिल्कुल।
और इसके आगे का जो शीर्षक है ब्रेकिंग स्टीरियोटाइप्स, तो इसका ये अर्थ हुआ कि ये जो शीरोज़ हैं ये उन सभी रूढ़िवादियों को, उन सभी धारणाओं को तोड़कर आगे बढ़ रही हैं। तो इस पुस्तक को दो भाग में लिखा है मैंने। पहले पार्ट में लिखा गया है लैंगिक असमानता से जुड़ी जो भी समस्याएं हैं उनका जिक्र, और आधी पुस्तक में एक लड़की की मोटिवेशनल स्टोरी है कि कैसे एक बहुत ही पिछड़े हुए परिवार से आकर और केवल अपनी मेहनत और लगन के दम पर वो कहाँ तक पहुँच पाती है। एक मोटिवेशनल स्टोरी भी इस बुक में लिखी गई है।
जैसे कि आप ह्यूमन राइट्स पर काम कर रही हैं, वुमेन राइट्स पर काम कर रही हैं, जेंडर इनइक्वलिटी पर काम कर रही हैं, लेकिन लोग यहाँ के समझते हैं कि जेंडर मतलब लिंग, महिला और पुरुष, स्त्रीलिंग पुल्लिंग यहाँ तक सीमित रखते हैं, बल्कि जेंडर इससे भी कुछ अधिक है, तो वो क्या है, कुछ आप बताइए।
जी। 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 इससे भी अलग है, वही तो। जी, तो मैं सबसे पहले तो जेंडर इक्वलिटी की सही परिभाषा बताना चाहूँगी। अभी भी हम लोगों को लगता है कि जेंडर इक्वलिटी का मतलब है केवल पुरुष और महिला, जबकि जेंडर तो ट्रांसजेंडर लोग भी होते हैं, बाइसेक्सुअल लोग भी होते हैं, होमोसेक्सुअल लोग भी होते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं। तो जेंडर इक्वलिटी तभी आएगी जब सारे वर्ग के लोगों को इर्रेस राइट्स एंड अपॉर्चुनिटीज़, उनको एक जैसे अधिकार और अवसर दिया जाए आगे बढ़ने का, तभी हमारी, हमारा जो दुनिया है वो जेंडर इक्वल वर्ल्ड बनेगा।
नहीं, तो जैसा कि बात चल रही थी जाह्नवी, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जेंडर इनइक्वलिटी केवल हम मेल फीमेल के हिसाब से नहीं, बल्कि कास्ट है, क्रीड है, रिलीजन है, लैंग्वेज है, उसके फ़िज़िकल ग्रोथ के आधार पर डिफ्रेंसिएशन किया जाता है और समाज में ऐसी बहुत सारी विभेद उत्पन्न की जाती है।
जी। जी। जी।
तो उन सबको भी एकजुटता पर लाने के लिए, एक समान करने के लिए बहुत सारे महापुरुषों ने काम किया।
जी।
आपका क्या संदेश है?
मेरा यही संदेश है कि हमारे समाज में अभी भी फ़िज़िकल अपीयरेंस पे लोग जज करते हैं, जो कि सबसे गलत बात है हमारे समाज की। कोई गोरा है तो कोई काला है, कोई लंबा है तो कोई नाटा है, ये क्या बातें हुई? जब ईश्वर ने इंसान की रचना की थी तो हम सबको एक जैसा क्यों बनाया? हम सबके अंदर जो खून दौड़ता है वो लाल होता है, सबकी दो आँखें होती हैं, दो पैर होते हैं, दो हाथ होते हैं। जब ईश्वर ने कोई बंटवारा नहीं किया तो ये सब तो हम इंसानों का बनाया हुआ खेल है कि मैं हिंदू हूँ, तुम मुसलमान हो, तुम मेरे मंदिर नहीं आ सकते, मैं तुम्हारे मस्जिद नहीं जा सकता। ये सब हम इंसानों की बनाई हुई चीज़ें हैं, तो इसको हम इंसान ही ख़त्म कर सकते हैं।
तो लगता है कि इस विचार को यदि संपुष्ट किया जाए तो राष्ट्रीयता की भावना आगे बढ़ेगी और हम तो ये कहेंगे कि राष्ट्रीयता की जो बाउंड्री लाइन है उसको भी तोड़ के विश्व बंधुता की तरफ़ आगे बढ़ें।
बिल्कुल बढ़ेगी। जी, बिल्कुल, हमारे भारत में क्या कहा गया है, वसुधैव कुटुंबकम। पूरी दुनिया जो है, पूरी जो वसुधा है वो हमारा कुटुंब है। तो हमारा भारत शुरू से एक सेक्युलर स्टेट रहा है, इंडिया को एक सेक्युलर स्टेट कहा जाता था, जहाँ पे ये एक ऐसा फूलों का गुलदस्ता है जहाँ पे हर तरह के फूल रहते हैं। यहाँ पर किसी किसी भी कास्ट को लेकर कोई टॉर्चर किसी भी तरह से इंडिया गवर्नमेंट की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं किया जाता है। तो मैं यही चाहूँगी कि लैंगिक समानता तो आए ही, साथ ही साथ ये जो डिस्क्रिमिनेटरी माइंडसेट है कि किसी को नीचा दिखाना, कोई अगर हरिजन समाज के हैं तो उनको नीची दृष्टि से देखना, कोई दलित हैं तो उनको इस चीज़ को रोकने की आवश्यकता है और हमारे समाज में बदलाव तभी आएगा जब हम सभी लोग मिलकर इस पर काम करेंगे।